हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे कुछ नेटवर्क थ्योरम्स की, जो these are the important fundamental theorems of circuit theory और जो कि काफ़ी वाइडली यूज़ की जाती है नेटवर्क एनालिसिस में। आज इसमें हम लोग पहली थ्योरम की बात करते हैं, that is called Thevenin's theorem. देखिए Thevenin's Theorem क्या होती है। First we write here as Thevenin's theorem. Thevenin's theorem में क्या होता है कि this theorem is possibly the most extensively used network theorem. It is applicable where it is desired to determine the current through और वोल्टेज सोर्स और voltage across any one element in a network without going through the rigorous method of solving a set of network equation. मतलब कि जो thevenin theorem होती है ये सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है, मोस्ट एक्सटेंसिवली यूज्ड, और ये जनरली वहाँ इस्तेमाल की जाती है जब किसी भी नेटवर्क के किसी एलिमेंट में पास होने वाली करंट या उसके अक्रॉस जो वोल्टेज है, अगर हमको वो फाइंड आउट करना होता है तो इंस्टेड ऑफ कि हम नेटवर्क इक्वेशन बनाएं, उनको सॉल्व करें और तब वैल्यू निकालें, उसकी बजाय हम thevenins theorem से वो काम आसानी से कर सकते हैं। तो इस जगह पे हमें thevenin theorem इस्तेमाल की जाती है। अब देखिए स्टेटमेंट क्या होता है इस थ्योरम का, कि thevenin theorem का स्टेटमेंट क्या है कि any two terminal bilateral linear DC circuit can be replaced by an equivalent circuit consisting of a voltage source and a series resistor. Thevenin theorem का स्टेटमेंट ये कहता है कि कोई भी आपके पास two terminal bilateral linear DC circuit है तो उस पूरे सर्किट को हम रिप्लेस कर सकते हैं एक वोल्टेज सोर्स से और उसके साथ सीरीज में एक रजिस्टर से। ठीक है, तो ये तो हो गया इसका बेसिक स्टेटमेंट। अब इसको हम बात करें एग्जाम्पल देके आपको समझाने की, तो मान लीजिए हमने कहा कि कोई हमारे पास बाइलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल सर्किट है, सपोज कीजिए ये वोल्टेज सोर्स हो गया वी एस, ठीक है, अब इसके साथ ये रेजिस्टेंस है, फिर ये रेजिस्टेंस है, ठीक, फिर ये रेजिस्टेंस है, this is R one, this is R two, यहाँ पे हमने ले लिया ये है ब्रांच, ये हो गया आर थ्री और ये रेजिस्टेंस है आर एल, ठीक है, और इसके अंदर जो करंट फ्लो कर रही है वो फ्लो कर रही है I L, ठीक। तो अब thevenin theorem क्या, अब मान लीजिए हमें आर एल में फ्लो करने वाली करंट I L निकालना है, ठीक है, तो thevenin theorem क्या कहती है? Thevenin theorem ये कहती है कि अगर जैसे इस एलिमेंट्स के थ्रू आपको करंट निकालनी है या इसके क्रॉस वोल्टेज निकालना है, तो आप क्या करिए, बाकी जो भी इलेक्ट्रिकल नेटवर्क बचा ये सारा, ठीक है, या मान लीजिए इसको अगर हम दूसरे कलर से दिखा देते हैं, तो सपोज कीजिए कि ये जो आपका बाकी इलेक्ट्रिकल नेटवर्क बचा ये पूरा, ठीक है, this can be replaced by a simple voltage source. यहाँ पे एक आप वोल्टेज सोर्स लगा दीजिए इससे, ठीक है, और साथ में एक सीरीज रेजिस्टेंस लगा दीजिए ऐसे। तो ये जो पूरा इक्विवेलेंट नेटवर्क है, मान लीजिए ये पॉइंट हम ए मान लें, ये पॉइंट हम बी मान लें, तो ये ए पॉइंट हो गया, ये बी पॉइंट हो गया, तो ये पूरा नेटवर्क जो है वो रिप्लेस हो जाएगा इस वोल्टेज से। ठीक है, मान लीजिए इसको हमने कहा से, इसको हम दिखाते हैं वी ओ सी लिखते हैं हम, ओपन सर्किटेड वोल्टेज, और इस रेजिस्टेंस को हम लिखते हैं आर टी एच, thevenin resistance. तो ये पूरा इलेक्ट्रिकल नेटवर्क जो है वो रिप्लेस हो जाएगा इस वोल्टेज सोर्स से और सीरीज में रेजिस्टर से। बाकी आपका ये आर एल जैसे लगा हुआ था वैसे आप लगा दीजिए। तो जब ये सिंपल इतना रह जाएगा तब इसमें फ्लो करने वाली करंट जो है आप इजीली निकाल सकते हैं। ठीक, अब इसमें क्या होगा कि आप वी टी एच कैसे निकालेंगे और आर टी एच कैसे निकालेंगे। चाहे आप इसको वी ओ सी भी लिख सकते हैं, कई बुक्स में आप इसको वी टी एच भी लिखा हुआ देखेंगे, तो दोनों एक ही चीज़ है। ठीक, तो अब इसको वी टी एच, इसको निकालने के लिए आप क्या करेंगे कि in order to find the equivalent voltage source, यानी ये जो इक्विवेलेंट वोल्टेज सोर्स, तो वी ओ सी लिख लीजिए, इसको आप क्या करेंगे, आप ए बी को ओपन सर्किटेड कर देंगे। ठीक, तो जब आप ए बी को ओपन सर्किटेड कर देंगे तो आपका जो सर्किट डायग्राम रह जाएगा वो सर्किट डायग्राम क्या रह जाएगा, वो सर्किट डायग्राम आपका रह जाएगा केवल इतना। देखिए ये हो गया वी एस, ये हो गया आर वन, ये हो गया आर थ्री, ये are to है लेकिन ये ओपन सर्किटेड है यहाँ पे, और ये भी ओपन सर्किटेड है। ठीक, R one, R two, R three. ठीक, तो इस स्थिति में यहाँ पे ये क्या है, ये आपको निकालना है वोल्टेज वी ओ सी। ठीक, तो जब इस वी ओ सी आप निकालेंगे तो कैसे आप इसको निकालेंगे, आप इसमें कोई भी करंट फ्लो कराइए, भाई यहाँ तो ये एक क्लोज सर्किट है, ये मान लीजिए आपने कहा आई, तो आई क्या हो जाएगा यहाँ पे, आई हो जाएगा V S upon R one plus R three. ठीक, और तो VOC कितना हो जाएगा भाई, यहाँ पे ये ओपन सर्किट है तो R2 में तो कोई करंट जाएगी नहीं, तो VOC सीधा सीधा आपका आ जाएगा, VOC बराबर हो जाएगा I into R three, यानी एक तरह से VS upon R one plus R three into R three. तो इससे आप VOC निकाल लेंगे, ठीक। अब उसके बाद सेकेंड बात आती है कि RTH हम कैसे निकालेंगे। तो RTH निकालने के लिए हम क्या करेंगे, RTH निकालने के लिए सिंपली आप क्या कीजिए कि अगर जो वोल्टेज सोर्स है उसको शॉर्ट सर्किट कर दीजिए और अगर करंट सोर्स कोई है तो उसको ओपन सर्किट कर दीजिए। तो जो VS voltage source है उसको हमने यहाँ पे कर दिया, ये शॉर्ट सर्किट हो गया। उसके बाद ये R1 है, ये R3 है, ये R2 है, ये रह जाएगा सर्किट। और RTH आप यहाँ से रिजिस्ट जब करंट रेजिस्टेंस निकालेंगे RTH, तो R1 R2 R3, तो यहाँ से जब आप RTH निकालेंगे तो RTH is equal to हो जाएगा R2 plus R1 parallel R3, ठीक। यानी ये एक तरह से हो गया आपका R2 plus R1 R3 upon R1 plus R3, ठीक है। तो इस तरह से ये आपकी इक्वेशन टू, ये आपका RTH निकल आएगा। और उधर जो आपने अभी पिछले पेज पे VOC निकाला था, ये ये आपका इक्वेशन वन, ये हो जाएगा आपका VOC। तो जब VOC और RTH की वैल्यू आपके पास आ जाएगी तो सिंपली आपको IL निकालना है। तो जब आपको पास आपको मालूम है कि VOC भी पता है और यहाँ पे RTH भी पता है, ठीक। अब ये जो हमारा करंट यहाँ पे जो रेजिस्टेंस जुड़ा था RL, और इसके अंदर जो करंट फ्लो कर रही थी IL, तो यहाँ से सीधा सीधा एकदम क्लियर दिख रहा है आपको IL बराबर क्या हो जाएगा, IL बराबर हो जाएगा VOC upon RTH plus RL, ठीक। तो इस तरह से इक्विवेलेंट, ये जो आप थेवेनिन इक्विवेलेंट की मदद से, ठीक है, ये जो सर्किट कहलाता है आपका, ये ये कहलाता है थेवेनिन equivalent circuit. तो थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट की मदद से आप बड़ी आसानी से IL current निकाल सकते हैं। क्लियर। तो ये फायदा होता है thevenin theorem का। तो I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अगर कोई डाउट या कंफ्यूजन है तो आप कमेंट लाइन में कमेंट करके लिखिएगा, ठीक है। अब इसमें अगर इसको हम स्टेप वाइज भी लिखना चाहें कि मान लीजिए स्टेप वन स्टेप टू करके, तो हम आपको यहाँ पे शॉर्ट में फटाक से स्टेप भी लिख देते हैं कि steps for solving a network utilising Thevenin theorem. यहाँ पे आप ये लिख सकते हैं कि steps for solving a network, solving a network utilizing Thevenin's theorem. ठीक, तो इसमें आप स्टेप बाय स्टेप कैसे करेंगे, तो सिंपली आप जैसे मान लीजिए आपने लिखा है स्टेप वन, इसमें क्या करेंगे, फिर स्टेप टू, इसमें क्या करेंगे, फिर स्टेप थ्री, इसमें क्या करेंगे, और फिर ये आ जाएगा आपका स्टेप फोर। ठीक, तो देखिए स्टेप वन में आप क्या करेंगे, सबसे पहले कि remove the load resistance R L and find the open circuit voltage V O C across the open circuited load terminals. तो इसमें सबसे पहले हम लोड रेजिस्टेंस जो है, जिसके थ्रू हमें करंट निकालनी है, लोड रेजिस्टेंस आर एल को रिमूव कर देंगे एंड फाइंड वीओसी, वीओसी की वैल्यू निकालेंगे, पहले स्टेप हो गया। दूसरे स्टेप में हम क्या करेंगे, deactivate the constant sources for voltage source, remove it by internal resistance, and for the current source delete the source by open circuit. तो अब सेकेंड स्टेप में हम क्या करेंगे कि जो कांस्टेंट सोर्सेज हैं उनको डीएक्टिवेट कर देंगे, डीएक्टिवेट द कांस्टेंट सोर्स। मतलब क्या हुआ, सिंपल लैंग्वेज में समझ लीजिए, अगर वोल्टेज सोर्स जो भी है सर्किट में, ठीक है, उसको उसके इंटरनल रेजिस्टेंस से, अगर आइडियल है तो इंटरनल रेजिस्टेंस उसका जीरो हो जाएगा, तो इंटरनल रेजिस्टेंस से रिप्लेस कर देंगे। और अगर करंट सोर्स है तो उसको, अगर आइडियल करंट सोर्स है तो ओपन सर्किट से, अदरवाइज उसके एडमिटेंस से रिप्लेस कर देंगे। तो करंट सोर्स को भी पैरेलल में इसके इंटरनल, मान लो रेजिस्टेंस का उल्टा क्या होता है, कंडक्टेंस, इससे रिप्लेस कर दीजिए। आइडियल के केस में ये ओपन सर्किट, सॉरी ये शॉर्ट सर्किट कर देंगे, इसको ओपन सर्किट कर देंगे, ऐसे आप समझ लीजिए। And find the internal resistance of the source side looking through the open circuited load terminal. और ये करने के बाद then find RTH. फिर लोड साइड से आप देख के, जैसे हमने फिगर में दिखाया था आपको, आरटीएच निकाल लेंगे। ठीक, जब वीओसी और आरटीएच हो जाएगा तो हम क्या करेंगे कि obtain Thevenin's equivalent circuit, Thevenin का इक्विवेलेंट सर्किट हम ऑब्टेन कर लेंगे। ठीक है, तो मतलब वीओसी बनाएंगे और उसके साथ सीरीज में आरटीएच लगा देंगे। और ये सब करने के बाद दोबारा से reconnect load resistance RL across the load terminal, दोबारा से हम ये रिकनेक्ट कर देंगे। तो हमारा अभी जो हमने बनाया था पिछले पेज पे, ये आपका वीओसी, ये आपका आरटीएच, ये तो हो गया आपका यहाँ तक थेवेनिन इक्विवेलेंट। फिर आपने इसके साथ ये आरएल जोड़ दिया और इसमें जो करंट फ्लो कर रही है वो कितनी है, आईएल। तो यहाँ से आपका सीधा सीधा आईएल बराबर VOC divided by RTH plus RL निकल आएगा। तो इस तरह से हम थेवेनिन इक्विवेलेंट को यूज़ कर सकते हैं। ठीक, तो I hope कि आपको thevenin equivalent theorem, thevenin theorem क्या कहती है ये क्लियर हो गया होगा। और किसी भी सर्किट का हम थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट कैसे ड्रॉ कर सकते हैं वो स्टेप मैंने आपको लिखवा दिए। और उस तरह सॉल्व करके हम किसी भी एलिमेंट में जो भी हमारा रिक्वायर्ड एलिमेंट है उसमें हम करंट भी निकाल सकते हैं, वोल्टेज भी निकाल सकते हैं। अब कमिंग लेक्चर में हम लोग जो है इस पर कुछ इस पे बेस कुछ प्रॉब्लम करेंगे। ठीक है, तो I hope कि आज का कंटेंट आपको क्लियर हो गया होगा। अगर कोई डाउट या कंफ्यूजन है तो कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिए। और अगर आपको वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.